I'm jay bhatt and you're watching SG Trader. दोस्तों, आज nifty बैंक ने 37,579 पे क्लोज़ किया है, जो एक इम्पोर्टेंट उसका रेजिस्टेंस था उसके ऊपर क्लोज़ किया है। 37,560 इसका एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस था, तो एक अच्छी जगह पे क्लोज दिया गया है। फ्यूचर यहाँ पे 37,750, यहाँ पे प्रीमियम देखेंगे तो यहाँ पे करीबन 35 पॉइंट्स के आसपास यहाँ पे प्रीमियम इंक्रीज हुआ है। एक्टिव कॉल 39,000, एक्टिव पुट 38,000। जो हमें यहाँ पे मॉनिटर करना है वो है 37,500 एंड 38,000 का, thirty seven five hundred put and thirty seven thousand sorry thirty eight thousand का कॉल हमें मॉनिटर करना है। ओपन इंटरेस्ट 5.1% रिड्यूस हुआ है, यानी कि banknifty में यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हुआ है। पीसीआर अभी भी 0.90 है, वहाँ से हमें और भी एक शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे मिल सकता है। अगर कल गैप डाउन खुला तो वहाँ से फिर से हमें एक बाउंस मिलेगा, क्योंकि पीसीआर अभी 0.90 है। nifty अगर देखेंगे हम तो nifty में भी प्रीमियम काफ़ी बढ़ा हुआ है। कल ऑलमोस्ट दो पॉइंट के आसपास प्रीमियम था, ये बढ़ के यहाँ पे 23 पॉइंट के आसपास आ चुका है। 17691 के क्लोज हुआ है, 670 इसका एक रेजिस्टेंस था, उसके ऊपर जाके क्लोज दिया है। nifty अब जब तक सेवनटीन फाइव एटी के ऊपर रहेगा तब तक हमें इसमें शॉर्ट नहीं रहना है। और इसका ओपन इंटरेस्ट 3.8% बढ़ा था, यानी कि आज फ्रेश लॉन्ग इसमें बिल्डअप हुआ है। पीसीआर 1.0 है, वो एक नॉर्मल है, यहाँ से भी अभी nifty ऊपर जा सकता है। अगर हम ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे ऑप्शन चेन में देखते हैं तो nifty का मैंने लिया है सेवन अक्टूबर। यहाँ पे हमें जो नोटिस करना है कि यहाँ जो कॉल राइटर्स है वो एग्जिट हो रहा है और पुट राइटर कीप इंक्रीज हुआ है आज के दिन में। तो यहाँ पे अगर आप देखते हो 17,700, यानी कि ये एट द मनी के आसपास यहाँ पे अच्छा सा पुट राइटिंग हुआ है, जो है करीबन यहाँ पे जो अमाउंट आ रहा है 26 लाख है, वो जो काफ़ी इंक्रीज़ हुआ है आज, यानी कि टोटल 34 लाख है, उसमें से 26 लाख आज ओपन हुआ है। ये सिनेरियो कभी-कभी हमें अगर गैप डाउन होता है तो यहाँ पे एक उनका जो अगर शॉर्ट स्टॉप लॉस हिट होता है तो क्विकली मार्केट नीचे भी जाता है। तो कल हमें ये मॉनिटर करना है कि ये 34 लाख में से कल कितना यहाँ पे होल्ड करता है और कितना एग्जिट हो रहा है, क्योंकि आज तो यहाँ पे एग्रेसिवली शॉर्ट हुआ है। ऊपर की साइड हमें support resistance मिलेगा, जो है नेक्स्ट स्ट्राइक हमारा 800 के आसपास। इसके ऊपर जाने के बाद ही हमें यहाँ पे 18,000 वापस जा सकते हैं, क्योंकि 18,000 हाईएस्ट अभी के हिसाब से ओपन इंटरेस्ट बढ़ रहा है। आज अगर देखोगे चेंज ऑफ ओआई तो हमें दिखेगा कि यहाँ पे 800 पे भी यहाँ पे पुट राइटिंग हुआ है और थोड़ा-थोड़ा आगे भी हुआ है 17,900 के आसपास भी।
तो यहाँ पे इन द मनी कहीं पे भी कॉल राइटिंग नहीं हुआ है, जो एक सजेस्ट करता है कि अगर नीचे खुला तो यहाँ पे सपोर्ट पूरा मिलेगा पुट की साइड से। अगर आप मंथली में भी देखते हो तो मंथली में चेंज ऑफ यहाँ पे ओ आई हमें क्या देखने को मिल रहा है कि अभी हम जहाँ पे क्लोज हुए हैं उसके ऊपर यानी 600 में थोड़ा यहाँ पे कॉल राइटिंग हुआ है। ये मंथली है तो हमें ये ध्यान रखना है। नीचे की साइड अगर हमें देखें तो 18,000 ही हमारा नेक्स्ट रेजिस्टेंस आता है। पर अगर आप देखते हो यहाँ पे अभी भी यहाँ पे 13 लाख पुट राइट किया गया है और आज भी उसमें 52,400 ऐड हुआ है। तो यहाँ पे नीचे की साइड फाइव सिक्स हंड्रेड काफ़ी अच्छा सा सपोर्ट बनेगा, क्योंकि आज यहाँ पे करीबन थ्री लाख के आसपास यहाँ पे पुट का ऐड हुआ है। अगर हम nifty बैंक की बात करते हैं तो nifty बैंक में यहाँ पे ये सेवन्थ का एक्सपायरी है। अभी के हिसाब से ये seven thirty seven thousand five hundred हमारे लिए मेक और ब्रेक का काम करेगा और उसके नीचे ही जाएगा तो ही हम शॉर्ट करेंगे। आज हम मैंने सुबह भी Telegram ग्रुप में बताया था कि अगर आपको शॉर्ट करना है तो 480 के नीचे दो बार ट्राई किया पर एक भी फाइव मिनट कैंडल उसके नीचे क्लोज नहीं किया है। तो एक फाइव मिनट का कैंडल 480 के नीचे क्लोज करता है तो हम उसको 100 से 200 पॉइंट के लिए ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे भी सिमिलर है, सेम एज nifty में कि कॉल राइटर्स यहाँ पे एग्जिट हुआ है और पुट यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा राइट किया गया है। Thirty seven thousand five hundred में यहाँ पे सिक्सटी परसेंट आज ऐड हुआ है, जो आप यहाँ पे भी देख सकते हो, ये सिक्सटी परसेंट आज ऐड हुआ है। ऊपर की साइड हमें पुट राइटिंग देखा गया है, पर यहाँ पे नीचे की साइड हमें कहीं पे भी कॉल राइटिंग नहीं देखा गया है। तो इसके ऊपर जाने के बाद थर्टी एट थाउजेंड आ सकता है। कल एक जैकपॉट की तरह भी हमें आपको ट्रेड मिल सकता है ऑप्शन में। नीचे की साइड हमें सपोर्ट मिलेगा थर्टी सेवन थाउजेंड। जो आज मैंने मेरे Telegram ग्रुप है जो एस जी एक्सीलेंस, उसमें मैंने आज शॉर्ट करने को बोला था thirty seven thousand put and thirty eight thousand call, जो उन्होंने हमने यहाँ पे पचास पॉइंट आज कवर किया है। टू एटी एट के आसपास यहाँ पे अच्छा सा शॉर्ट भी मिला था। क्योंकि अभी आरबीआई का पॉलिसी आ रहा है तो मार्केट क्या करेगा, यहाँ पे अभी डायरेक्शन नहीं लेगा, वो वेट करेगा। जब तक आरबीआई पॉलिसी नहीं आएगा तब तक यहाँ पे ही ये दोनों, ये जो है thirty seven thousand, thirty eight thousand उसी के आसपास घूमता रहेगा दोस्तों। तो इतना बड़ा ऑप्शन में मूव नहीं आएगा, कल आ सकता है क्योंकि जिस हिसाब से हम क्लोज हुए, अगर पहले ही फर्स्ट आवर में हम निकल गए वो लेवल के आसपास तो आपको क्विकली वहाँ से 150 200 पॉइंट मिलेगा, जो आपका ऑप्शन प्रीमियम वहाँ से करीबन 40 टू 50 परसेंट बढ़ सकता है। तो हम वो आज वो चार्ट में देखेंगे कि कहाँ से हमें ऑप्शन बाय करना है दोस्तों। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। अगर वीडियो पसंद आए तो आपके दोस्तों के साथ शेयर भी करना।
तो जो मैं बात कर रहा था, जैसे मैंने थंबनेल में बताया कि कल हमें एक फर्स्ट आवर में यहाँ पे अच्छा सा ट्रेड यानी कि हमें एक जैकपॉट जैसा ऑप्शन मिल सकता है, वो कैसे? तो दूसरी यहाँ पे क्या है कि ये एक ट्रेंड लाइन जो आ रहा है उसके पास में यहाँ पे जाके ये इसने अटेम्प्ट किया आज सुबह, फिर नीचे आया, फिर से अटेम्प्ट दो बार हुआ, तीसरी बार में ये अटेम्प्ट क्रॉस करके अभी उसके ऊपर ही सस्टेन कर रहा है। और ये जो रेजिस्टेंस है अगर आप देखोगे, अगर ये ये लाइन जो मैंने अभी यहाँ पे कर्सर रखा है, तो आप लेफ्ट साइड में यहाँ पे देखोगे जहाँ से इसका ब्रेकडाउन आया था वो उसने अभी रेजिस्टेंस का काम किया है। अभी क्या होगा दोस्तों, जो हमारा पहले जो सपोर्ट था वो अभी हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो अभी यहाँ पे आप देखते हो तो अगर आप फिबोनाची लगाते हो इस लेवल से, तो यहाँ पे मैंने ये फिबोनाची ये लेवल के आसपास एडजस्ट हुआ था। तो हम क्या देख रहे हैं कि 50% के आसपास यहाँ पे इसने जाके क्लोज दिया है। तो कल हमें ट्रेड कैसे करना है दोस्तों, कल ये हाई निकालेगा जब इसका हाई है 670, तो हमें 16680 जब क्रॉस करे हमें इसमें 600 का स्टॉप लॉस लेके हमें इसमें ट्रेड करना है। तो पहला आपका क्या होगा कि अगर आप ट्रेड करते हो तो दो दो लोट के साथ ऑप्शन में ट्रेड करना। 37,700 का आपको ऑप्शन का लेना है, फास्ट स्ट्राइक का नहीं लेना है। पहला आपका लॉट यहाँ पे बुक हो जाएगा 37,800। फिर आपको देखना है आपका फिर वो कॉस्ट के ऊपर थोड़ा पॉइंट रख के स्टॉप लॉस रखने का। इसके ऊपर जैसे क्रॉस करेगा तो ये रेजिस्टेंस ये रेजिस्टेंस दोनों को हीट करके ये वापस 38,000 जा सकता है। तो आपको ये आपका ऑप्शन यहाँ यानी कि यहाँ से डबल से ऊपर मिल सकता है। तो उस हिसाब से आपको nifty में जो jackpotoption है वो उस तरीके से आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा। नीचे की साइड अगर आप देखते हो कि यहाँ पे अगर शॉर्ट करना है तो क्या है, शॉर्ट में क्या होगा कि अगर हम यहाँ पे इसी लेवल के आसपास ओपन होते हैं, एक और अटेम्प्ट होता है यहाँ पे फेल होके वापस हम इस लेवल को ब्रेक करते हैं जो है 480, जो अभी मैंने बताया आज सुबह भी मेरा वही लेवल था। 480 के नीचे जाता है तो हम शॉर्ट करेंगे, तो फिर क्या होगा वहाँ से शॉर्ट करेंगे, हमारा पहला टारगेट ये आएगा 330 और उसके बाद में यहाँ पे 240 के आसपास आ सकता है। जो पैसा बनेगा ऑप्शन में वो ऊपर की साइड बनेगा, क्योंकि यहाँ से क्या हुआ ये जो रेजिस्टेंस है एक साथ में क्रॉस करेगा, यहाँ पे जिनके शॉर्ट है वो कवर होंगे। नीचे की साइड अच्छा पैसा कब बनेगा, जब ये 120 के नीचे ट्रेड करने लगेगा तो आपको क्विकली ये नीचे जाता हुआ दिखेगा। तो उस हिसाब से कल nifty बैंक में आपको ऑप्शन में एक बेहतरीन ट्रेड मिल सकता है कल। तो और अगर कल गैप डाउन ओपन हो जाते हैं इस लेवल के आसपास 37,330 के आसपास अगर आप ओपन होते हो तो एक अटेम्प्ट होगा, इसको वापस यहाँ पे ट्रेड यहाँ पे सपोर्ट लेता है, कोई बुलिश कैंडल मिलता है तो एक ट्रेड लेना, वापस इस ट्रेंड लाइन के आसपास जाएगा 500 के आसपास।
nifty में जो हमारा जो ट्रेंड लाइन है उसी के आसपास यहाँ पे ट्रेड हो रहा है। एक अटेम्प्ट किया था यहाँ पे, दूसरा अटेम्प्ट यहाँ पे एक होल्ड कर रहा है। ये होल्ड कहाँ पे कर रहा है? अभी हम जब भी ऊपर जाएंगे दोस्तों हमें क्या सोचना है कि मार्केट जब गिरा तो कहाँ से गिरा था। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये लेवल आ गया, ये जो पॉइंट है वहाँ से गिरना चालू हुआ था। तो उसके बाद में कौन सा ये लेवल है 800। तो अगर कल यहाँ पे साइडवेज यानी कि ये ओपन होता है 650 से लेके 710 के बीच में, फिर जाके ये लेवल को क्रॉस करता है 748 7, तो यहाँ पे आपको एक छोटा सा ट्रेड मिलेगा यानी कि 40 टू 50 पॉइंट जो आपको 800 तक यहाँ पे लेके जाएगा। 815 से लेके 830 वहाँ पे एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। नीचे की साइड अगर आपको शॉर्ट करना है तो थोड़ा वेट करना बेटर रहेगा। यहाँ पे दिख रहा है कि एम पैटर्न बन रहा है। एम पैटर्न का एक्टिवेशन कब होगा? जब ये 640 के नीचे ट्रेड करेगा। सेफर साइड के लिए 630 रखो, 630 के नीचे आपको 40 टू 50 पॉइंट यानी कि वापस ये फ-, ये जो गैप इसने छोड़ा है वो फिल करने आ सकता है, जो है उसका 560 के आसपास। तो दोस्त दोनों साइड आपको ट्रेड मिलेगा। कल आपको देखना है कहाँ पे ओपन होता है। फर्स्ट आवर में अगर banknifty में अगर ट्रेड मिलना है तो फर्स्ट आवर में यानी 15-20 मिनट्स में मिल जाएगा, वो ब्रेक करके ऊपर चला जाएगा। तो आपको वो ध्यान में रखना है, जो लेवल बताया वो ध्यान में रखना है कि कैसे क्रॉस होता है और क-, कब हमें एंटर करना है। 50 टू 60 पॉइंट ही आपका स्पॉट में, अ, स्टॉप लॉस होना चाहिए, ऑप्शन में नहीं है दोस्तों, स्पॉट में आपको वहाँ पे स्टॉप लॉस रखना है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.